उत्तम स्वास्त पर है सबका अधिकार और इसी जन जन तक पहुंचाने के लिए प्रतिपत है सरकार आमतोर पर सुविधा संपन्न लोगों के लिए स्वास्थ सेवाई प्राप्त करना सहज होता है परंतु शहरों के स्लम शेत्रों में रहने वाले विपन्न तथा वन्चितों को ये सुविधा सहज सुलब नहीं है इस तथ्यों को समझते हुए जारखंड सरकार के स्वास्थ विभाग ने पूर्ण रूप से राज्य संचालेत अटल मुहला क्लेनिक की सेवा आरंभ की है जैसा की नाम से ही स्पष्ठ है ये यूजना मुहलों तक स्वास्थ सेवा पहुचाने के लिए आरंभ की गई है राज्य के शेहरी छेतर के स्लम में रहने वाले नागरिकों के स्वास्ते की देखभाल के लिए राज्य सरकार ने पश्थ 2019 से अटल मुहला क्लेनिक की यूजना की शुरुआत की और अब तक इस यूजना के अंदर कर बिरासी अटल मुहला क्लेनिक आरंभ किये जा चुके हैं और आने वाले वर्ष में हम 58 अतरित अटल मुहला क्लेनिक आरंभ करेंगे पिछले वित्ति वर्ष में लगबख सवा दो लाख नागरिकों ने इस यूजना का लाब उठाया है अब तक 82 अटल मुहला क्लेनिक कारियरत हो चुके हैं 2019 से अटल क्लेनिक बर्दवान कंपार्ण में खुली है तब से मैं सेवा दे रहा हूँ और यहाँ पर 40 से 50 मरीज परती दिन आते हैं परतेक मरीज को मुख में दवा दी जाती है और प्रामस भी दी जाती है इन क्लेनिकों में प्राथमिक स्वास्त सिवाओं की हर सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है मात्र 16 अगस्त 2019 को ही आरंभ की गई इस अनूठी योजना ने थोड़े ही समय में लोगों के बीच अपनी पहजान बना ली है तथा इसके लाभकों में आत्मसंतुष्ठी की जलक दिखलाई पढ़ने लगती है जो हमारे सहरी स्लम इलाके के निर्धन गरीब हैं जो स्वास की दिशा में अन्तिम पायदान पे खड़े हैं उनकी बहतर स्वास सिवा बाहल करने के लिए अटल मोहला क्लीनिक जो हमारे 82 स्थानों पर अभी चल रहे हैं और ये बहतर से बहतर काम करें ताकि जो हमारे सहरी स्लम एरिया में रहने वाले गरीब हैं कमजोर वर के लोग हैं उन लोगों को बहतर सुवधा देने का एक बड़ा ये ससक्त माद्यम है ये संतुष्ठी ही इस पहल की पूझी है अब न रहेगा कोई भी लाचार और पीमार स्वास्थ सेवाएं पहुँचेगी जन जन के घरद्वार